आपके अपने चैनल jogi sir ki pathshala को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए।
नमस्कार प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके YouTube channel jogi sir ki pathshala में। आज इस वीडियो में हम 10वीं कक्षा के गणित विषय के अध्याय दो, चैप्टर दो, बहुपद की Exercise 2.3 का पहला प्रश्न हल करेंगे। क्या कहता है, विभाजन एल्गोरिदम का प्रयोग करके निम्न में px को gx से, px एक हमारा बहुपद है, एक बहुपद को gx बहुपद से भाग देने पर भागफल तथा शेषफल ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे एक टर्म आ रही है विभाजन एल्गोरिदम। हम नंबरों को, हमने यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम की थी, वो हमारे पास नंबरों से रिलेटेड थी, यहाँ पे हमारे पास बहुपद से रिलेटेड विभाजन एल्गोरिदम है। पहले इसके बारे में बता दूं मैं, अगर हमारे पास दो बहुपद हैं px and gx और हम px को gx से भाग कर रहे हैं, gx is not equal to zero, gx जो है वो ज़ीरो नहीं हो सकता, अगर ज़ीरो तो हो गया वो क्या हो जाएगा, अपरिभाषित हो जाएगा। तो हम हमें जैसे हमने यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम में दो नंबर लिए थे ए एंड बी, जब ए को बी से भाग करते हैं तो हमें क्यू एंड आर नंबर मिलते हैं कि A can be written as B Q plus R, और आर की कंडीशन क्या थी, R is greater than zero and less than B. हमारे पास ये कंडीशन थी यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम में। तो यहाँ पे विभाजन एल्गोरिथम में हमें पी एक्स को अगर हम जी एक्स से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलेगा, एक तो क्यू एक्स मिलेगा और एक आर एक्स मिलेगा, दो बहुपद मिलेंगे। कैसे कि हम पी एक्स को कैसे लिख सकते हैं, G X into Q X plus R X, same वही चीज़ है, वही नंबर्स हैं हमारे पास, यहाँ पे बस ये क्या बन गए हैं, बहुपद बन गए हैं। यहाँ पे कंडीशन क्या होती है, या तो आर एक्स जीरो हो जाएगा, मतलब रिमाइंडर जीरो हो जाएगा, वो उसका गुणनखंड बन जाएगा पूरा। अगर ऐसा नहीं है, या जो घात है किसकी, आर एक्स की, आर एक्स की जो पावर है वो लेस देन किसके होगा, जी एक्स की घात से। आर एक्स की जो घात होगी, पावर जो होगी वो जी एक्स की घात से क्या होगी, छोटी होगी। तो ये है हमारा विभाजन एल्गोरिदम बहुपद का। अब हम यहाँ पे डिवाइड कर रहे हैं, डिवाइड करके हमने क्या निकालना है, भागफल तथा शेषफल निकालना है। मतलब हमने Q x and R x निकालना है। देखिए फर्स्ट पार्ट कर रहे हैं हम। फर्स्ट पार्ट में x cube minus three x square plus का फाइव एक्स माइनस थ्री भाग करना है हमने, किससे भाग करना है? एक्स स्क्वायर माइनस टू से भाग करना है। अब कितने पे जाए बच्चे, यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। हम क्या करते हैं, जो पहले बड़े वाली पावर है उसको इस पावर से डिवाइड करते हैं। मीन्स ऐसे करें हम एक्स क्यूब को एक्स स्क्वायर से डिवाइड करेंगे, ये कैंसिल हो जाएगा, मतलब तीन में से दो पावर कैंसिल हो जाएंगी, बचेगी क्या, एक एक्स। इट मीन्स कितने पे जाएगा ये, एक्स पे जाएगा। अब एक्स को जितने भी वैल्यूज़ हैं उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। एक्स को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब, फिर माइनस टू को एक्स से माइनस क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर। फिर क्या करते हैं हम इसमें माइनस, इनके साइन चेंज कर लो, ये माइनस ये प्लस, घटाते हुए साइन अगर प्लस का तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का है तो प्लस का हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया। माइनस के तीन है प्लस के दो हैं, ज़्यादा है माइनस के तो क्या बचेगा, माइनस एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स माइनस तीन। अब आगे यहाँ पे भी एक्स स्क्वायर, यहाँ पे भी, किस पे जाएगा, यहाँ मेरा माइनस एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे मेरा एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल होके क्या बचा, वन बचा, लेकिन किसका, माइनस का, तो कितने पे जाएगा ये, माइनस वन पे। क्या बन जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस माइनस प्लस का टू, यहाँ पे जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ पे तो एक्स वाली वैल्यू आएगी, बट ये तो कांस्टेंट है हमारे पास। साइन चेंज कर दीजिए, माइनस का प्लस हो गया, प्लस का माइनस, ये कैंसिल हो गया, इधर क्या बचा, फाइव एक्स, माइनस का तीन माइनस का दो, माइनस के पाँच। अब इसकी जो घात है इसकी घात से ज़्यादा है, इसलिए आगे डिवाइड नहीं होगा। हमने अभी बताया था कि जो हमारे पास आर एक्स है, आर एक्स की घात जी एक्स से क्या होगी, छोटी होगी। तो हमने ये भाग कर दिया हमारे पास। अब हमने क्या निकालना था, भागफल। भागफल हमारा क्या होगा, भागफल आ गया हमारा x माइनस एक, और शेषफल, शेषफल क्या होगा हमारा, पाँच एक्स माइनस पाँच हो गया। ठीक है, ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो गया। इसके बाद हम सेकंड पार्ट को करते हैं। सेकंड पार्ट में हमारे पास पी एक्स, एक्स की फोर, थोड़ा नीचे लिख लेते हैं इसको, एक्स की फोर। अच्छा, यहाँ पे एक्स क्यूब नहीं है, जरूरत पड़ भी सकती है नहीं भी पड़ सकती है, तो मैं लिख लेता हूँ प्लस का जीरो एक्स क्यूब, क्योंकि एक्स क्यूब नहीं था तो जीरो के साथ कर सकते हैं, माइनस थ्री एक्स स्क्वेयर। यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, एक्स क्यूब नहीं था, जरूरत हो भी सकती है नहीं भी, वो हमने डिवाइड करते हुए पता चलेगा। प्लस का फोर एक्स और प्लस का फाइव, हमने डिवाइड किससे करना है, इसको भी मैं अरेंज करके लिख रहा हूं, एक्स स्क्वायर एक्स वाली टर्म माइनस एक्स और प्लस का वन। पहले कितने पे हमें क्या करना है, इसकी बड़ी पावर को इसके इससे डिवाइड करना है, एक्स की फोर को मुझे किससे डिवाइड करना है, एक्स स्क्वायर से। ये जब कैंसिल करेंगे चार में से कितनी पावर रह जाएंगी, दो। इट मीन्स कितने पे जाएगा ये, एक्स स्क्वायर पे। एक्स स्क्वायर से सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए। देखिए एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना बन जाएगा, एक्स की चार बन गया, उसके नीचे लिख दिया। एक्स स्क्वायर को माइनस एक्स से, एक्स और एक्स की पावर एक है, दो है, तो कितना हो गया तीन, मीन जरूरत पड़ गई हमें यहाँ पे, तो एक्स क्यूब के नीचे लिखूंगा मैं, ये माइनस का है तो माइनस एक्स की पावर तीन, क्योंकि इनका गुणांक कुछ नहीं है तो एक ही रहेगा। अब एक्स स्क्वायर को एक से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर आएगा और किस चीज़ का, प्लस का, एक्स स्क्वायर वाले के नीचे लिख देते हैं एक्स स्क्वायर। क्या करेंगे, साइन चेंज कर दीजिए, माइनस, ये प्लस, ये माइनस, ये कैंसिल हो गया, ये तो जीरो है, सिर्फ ये बचेगा हमारे पास एक्स का क्यूब, ये माइनस तीन, ये माइनस वन, तो माइनस के चार एक्स स्क्वायर प्लस का चार एक्स प्लस का पाँच। अब अगला कितने पे जाएगा, हम एक्स क्यूब को एक्स स्क्वायर से अगर हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे पावर कितनी बचेगी, सिर्फ एक बच जाएगी। इट मीन्स कितने पे गया ये, एक्स पे। गुणा कर दीजिए सभी को, ये बन गया एक्स क्यूब, एक्स से इसको करेंगे माइनस एक्स स्क्वायर, एक्स को वन से करेंगे प्लस का एक्स, सबके साइन चेंज कर दीजिए, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस। हमेशा ये तो हम ऐसी चीज़ लेते हैं कि जो पहला पूरा का पूरा कट जाए। ये माइनस का चार, ये प्लस का वन, तो क्या बचेंगे माइनस के तीन एक्स स्क्वायर, प्लस का चार माइनस का एक्स है, वन है, तो प्लस का कितना बच गया हमारे पास, तीन एक्स, प्लस का कितना हो गया, पाँच हो गया। अब कितने पे जाएगा, इसको इससे डिवाइड करना है, माइनस तीन एक्स स्क्वायर को एक्स स्क्वायर से अगर हम डिवाइड कर दें, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, क्या बचा माइनस तीन। इट मीन्स कितने पे जाएगा, माइनस तीन पे। कीजिए मल्टीप्लाई, माइनस तीन x square minus minus plus का तीन एक्स, यहाँ पे माइनस के तीन, सबका साइन चेंज, प्लस माइनस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ये कैंसल, प्लस का तीन एक्स माइनस का तीन एक्स, ये भी कैंसल, पाँच और प्लस का तीन, ये कितना हो गया आठ। हमने क्या निकालना था, भागफल। भागफल क्या हो गया हमारा, भागफल है x square plus x minus तीन, और शेषफल हमारा कितना है, शेषफल है हमारा कितना आ गया, आठ आ गया। ठीक है, इस तरह से हमने इसका सेकंड पार्ट भागफल और शेषफल ही निकालना था। अब हम थर्ड पार्ट कर रहे हैं। थर्ड पार्ट में क्या है, X की फोर माइनस फाइव एक्स है, तो इसका मतलब बीच में हमारे पास x की क्यूब का भी नहीं है, एक्स स्क्वायर का भी नहीं है। हम लिख लेते हैं, जहां पे जरूरत होगी हम उसको रख लेंगे। प्लस का जीरो एक्स क्यूब प्लस का जीरो एक्स स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स प्लस का छः, ये नहीं था, मैंने अपनी तरफ से लिख लिया। जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर जीरो ही हो जाता है। तो अब भाग किससे करना है, इसको ऐसे करके लिख लें हम, माइनस का एक्स स्क्वायर और प्लस का दो, ठीक है, क्योंकि पावर बड़ी हमारे पास ये है तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अब कितने पे जाएगा, ये x की फोर है, यहाँ पे कर देता हूं मैं, x की फोर को माइनस एक्स स्क्वायर से करेंगे, पावर कितनी रह गई दो, लेकिन ये माइनस इसके साथ आ जाएगा, इट मीन्स किस पे जाएगा, माइनस एक्स स्क्वायर से। माइनस माइनस प्लस, एक्स की दो गुणा में एक्स की दो, एक्स की कितना हो गया चार। इन दोनों की वैल्यू भी सेम आनी चाहिए, इन दोनों का साइन भी सेम आना चाहिए, ताकि माइनस करते हुए वो चेंज हो जाए और कट जाए। अब माइनस एक्स स्क्वायर को प्लस के दो से गुणा करोगे, अब स्क्वायर में ही बनेगा तो स्क्वायर के नीचे लिखेंगे हम माइनस के दो एक्स की पावर दो। ये इसको लिखने की जरूरत नहीं, हमारे पास सिर्फ इससे काम चला। ये माइनस ये प्लस, ये कैंसिल, जीरो है, ये वैसे ही जीरो है, इसको करेंगे तो फिर क्या हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स और प्लस का छः। अब कितने पे जाएगा, हमने दो एक्स स्क्वायर को किससे भाग करके देखना है, माइनस एक्स स्क्वायर से। एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये माइनस इधर आ जाएगा, इट मीन्स कितने पे गया, माइनस दो पे, माइनस दो और माइनस से करेंगे तो प्लस का दो एक्स स्क्वायर हो गया, माइनस दो प्लस का दो किसके बनेंगे, माइनस के चार, तो क्या हो जाएगा माइनस चार। ये माइनस ये प्लस, ये कैंसिल, ये कितना आ गया माइनस का पाँच एक्स, ये कितना आ गया प्लस का दस। तो इसका मतलब जब हमने पी एक्स को जी एक्स से भाग किया तो हमारा भागफल कितना हुआ, भागफल आ गया भाई हमारे पास माइनस एक्स स्क्वायर माइनस दो, और हमारा शेषफल कितना आया, शेषफल हो गया हमारा माइनस पाँच एक्स प्लस दस। देखिए यहाँ पे हर एक क्वेश्चन में जो क्यू एक्स की घात है, यहाँ पे घात इससे कम है, इसकी दो है, इसकी एक है। यहाँ पे आर एक्स की घात जीरो है, मतलब एक्स की पावर जीरो है, तो यहाँ पे दो है, इससे कम हो गया, और रिमाइंडर जीरो नहीं है लेकिन घात उससे कम है। यहाँ पे घात एक है, यहाँ पे घात दो है, तो इसकी घात जो है इससे कम है। अगर रिमाइंडर जीरो हो जाए, सपोज करो यहाँ पे जीरो हो जाए, तब हम ये कह सकते हैं कि ये इसका गुणनखंड है, पूरा का पूरा भाग करता है तो वो क्या होता है, उसका गुणनखंड होता है। तो इस तरह से हमने पहले क्वेश्चन के तीनों पार्ट हमने इसमें कंप्लीट कर दिए। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।